हरियाणा में बीजेपी की हार जीत पर समीक्षा बैठक आज से शुरू हो गई है। 42 सीटों पर हारे कैंडिडेटों के साथ मंथन होगा और साथ ही इंटरनल रिपोर्ट भी तैयार की जाएगी। नमस्कार, आप देख रहे हैं द लोकल न्यूज़. मैं हूं आपके साथ हनी शर्मा और आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि हरियाणा में हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी की आज से दो दिन की समीक्षा बैठक शुरू होगी। पहले दिन की बैठक पंचकूला के पंचकमल कार्यालय में होगी। पहले दिन चार अलग-अलग बैठकें होंगी जिसमें हार जीत के कारण तलाशे जाएंगे और एक आंतरिक रिपोर्ट बनाई जाएगी। पूरी खबर मैं अपने दर्शकों को बताऊं उससे पहले मेरी आपसे अपील है, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते रहें और इस खबर के अंत तक जुड़े रहें। आपको बता दें, पहले दिन की बैठक की शुरुआत हरियाणा में हारे हुए नेताओं से की जाएगी। बयालीस हारे हुए कैंडिडेटों को पंचकूला बुलाया गया है। ये कैंडिडेट हार के कारणों को पार्टी फॉर्म पर रखेंगे। इसकी एक कंपाइल रिपोर्ट तैयार होगी। हर विधानसभा वाइज हार के विलन तलाशे जाएंगे। इसके बाद दोपहर करीब डेढ़ बजे चुनाव प्रबंधन कमेटी की बैठक होगी। हरियाणा में कुलदीप बिश्नोई चुनाव प्रबंधन कमेटी के संयोजक बने थे, मगर वो चार विधानसभा तक ही सीमित थे। इस पर कुलदीप बिश्नोई से ही सवाल जवाब किए जा सकते हैं। इसके अलावा विधायक दल की बैठक में जीत के कारण और कम अंतर पर जीत के कारणों के बारे में पूछा जाएगा। वहीं अंत में सदस्यता अभियान को लेकर बैठक होगी। बता दें आपको, हरियाणा में स्पीकर सहित नौ मंत्री चुनाव हारे थे। सैनी सरकार के आठ मंत्री और विधानसभा स्पीकर चुनाव हार गए थे। सिर्फ दो ही मंत्री चुनाव जीत पाए थे। जीतने वाले मंत्रियों में पानीपत ग्रामीण सीट से महिपाल ढांडा और वल्लभगढ़ सीट से मूलचंद शर्मा शामिल रहे हैं। पंचकुला में पूर्व स्पीकर ज्ञानचंद गुप्त को हार का सामना करना पड़ा। नूंह से संजय सिंह, जगाधरी से कंवरपाल गुर्जर, हिसार से डॉक्टर कमल गुप्ता और रानिया से निर्दलीय चुनाव लड़े तत्कालीन मंत्री रंजीत चौटाला को हार का सामना करना पड़ा था। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि भाजपा की होने वाली बैठकों में कुलदीप बिश्नोई और उनके बेटे भव्य बिश्नोई भी हिस्सा ले सकते हैं। भव्य बिश्नोई आदमपुर सीट से हार को लेकर होने वाली बैठक में शामिल होंगे, तो वहीं कुलदीप बिश्नोई प्रदेश चुनाव प्रबंध समिति के संयोजक होने के नाते मीटिंग में शामिल होंगे। विधानसभा चुनाव में भाजपा ने कुलदीप बिश्नोई को प्रदेश चुनाव प्रबंध समिति का संयोजक नियुक्त किया था, मगर वो कुछ ही सीटों पर प्रचार कर पाए थे। चुनाव प्रबंध समिति में मोहनलाल बड़ोली को अध्यक्ष, कुलदीप बिश्नोई को संयोजक, कृष्ण पंवार और वेदपाल एडवोकेट को सह संयोजक बनाया गया था। तो वहीं ओम प्रकाश धनखड़, सुनीता दुग्गल, विपुल गोयल, कृष्णमूर्ति हुड्डा, जवाहर यादव, अजय बंसल, संदीप जोशी, जीएल शर्मा, सुनीता दांगी, रेणु डाबला, कैप्टन भूपेंद्र, उषा प्रियदर्शी, अरविंद यादव, मानस डेका, वरिंदर गर्ग, मेयर मदन चौहान, मदन गोयल, उमेश शर्मा, नागेंद्र शर्मा, प्रवीण जैन, राजीव जेटली, अरुण यादव, आदित्य चावला, सुनील राव, मनोज शर्मा, सचिन नांदल, डॉक्टर बलवान और कर्नल राजेंद्र सुहाग को मेंबर बनाया गया था। बीजेपी की रिपोर्ट में जो हार के बड़े कारण सामने आए हैं वो भी आपको एक बार बता दें। सबसे पहला कारण जो बताया जा रहा है वो है पुराने नेताओं की अनदेखी। जी हां, भाजपा ने कई सीटों पर पुराने कार्यकर्ताओं की अनदेखी की, जिसका खामियाजा भुगतना पड़ा। दूसरी पार्टी के कई नेताओं को चुनाव से ऐन वक्त पहले पार्टी में शामिल कराया गया और टिकट दी, जिससे कई महीने से फील्ड में तैयारी कर रहे नेताओं को झटका लगा और वे पूरे चुनाव में दूरी बनाकर रहे। उम्मीदवारों और संघ की रिपोर्ट में उन नेताओं को बाकायदा नाम भी लिख कर दिए गए हैं। दूसरा कारण है एंटी इनकम्बेंसी। चुनाव के समय प्रदेश में भाजपा के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी की चर्चा रही। चर्चा ये भी थी कि भाजपा चुनाव हार रही है और कांग्रेस जीत रही है, जिसके कारण पांच प्रतिशत स्विंग वोटर्स कांग्रेस की तरफ चला गया। यही वजह रही कि बड़े मुकाबले वाली सीटों पर भी भाजपा हार गई। आपको बता दें, रोहतक, सिरसा और फतेहाबाद में सबसे ज्यादा वोट स्विंग हुए हैं। सिरसा और फतेहाबाद में भाजपा विधायकों और नेताओं की कार्यशैली को लेकर भी लोगों में नाराजगी रही। तीसरा कारण जो बीजेपी की हार का बताया जा रहा है वो ये है कि किसानों और जाटों में नाराजगी थी। किसानों और जाटों की नाराजगी का भाजपा को नुकसान उठाना पड़ा। रोहतक, फतेहाबाद और सिरसा में जाट और किसान एग्रेसिव होकर भाजपा के खिलाफ वोट डालने निकले। सिरसा और फतेहाबाद की सभी आठ सीटों पर कांग्रेस ने जीत दर्ज की। किसान आंदोलन का सबसे ज्यादा असर इन जिलों में देखने को मिला। दरअसल यहाँ नशाखोरी का मुद्दा भी चुनाव में छाया रहा। नशाखोरी रोकने के लिए भाजपा सरकार द्वारा किए गए इंतजाम नाकाफी नजर आए। इन सीटों पर जाटों के साथ साथ सिख मतदाताओं की नाराजगी भी देखने को मिली। दोनों जिलों की पंजाबी बेल्ट में भाजपा का प्रदर्शन निराशाजनक रहा। इसी के साथ साथ जो चौथा कारण बताया जा रहा है वो ये है कि टिकट वितरण में गड़बड़ी हुई थी। कुछ सीटों पर टिकटों का वितरण सही तरीके से नहीं हुआ। यहाँ पार्टी का सर्वे विफल रहा। इन सीटों पर निर्दलीय उम्मीदवार जीते, जिसमें हिसार, गन्नौर जैसे सीट भी शामिल हैं। इसके अलावा सिरसा जिले में सबसे ज्यादा टिकट वितरण में गड़बड़ी हुई। मजबूत चेहरों को दरकिनार किया गया। रणजीत सिंह, आदित्य चौटाला, मीनू बेनीवाल जैसे चेहरों को पार्टी ने दरकिनार किया, जिसका खामियाजा भुगतना पड़ा। जो पांचवा कारण बताया जा रहा है वो ये है कि मेवात में मुसलमानों ने भाजपा को नकारा था। मेवात की तीन सीटों पर भाजपा कोई कमाल नहीं कर पाई। यहाँ नूह दंगों का असर देखने को मिला। यहाँ के लोगों में बीजेपी के खिलाफ नाराजगी दिखी। लोगों ने बीजेपी सरकार पर क्षेत्र में विकास न होने और भेदभाव का आरोप लगाया था। बीजेपी इन मुस्लिम बहुल इलाकों में अपना खाता भी नहीं खोल पाई। आपको बता दें, भाजपा प्रदेश के पांच जिलों में अपना खाता नहीं खोल पाई। इन जिलों में नूह, सिरसा, झज्जर, रोहतक और फतेहाबाद शामिल हैं। अगर बेल्ट के हिसाब से देखें तो ये जिले बागड़, देशवाल और नूह बेल्ट में आते हैं। इन जिलों में कुल 19 विधानसभा सीटें हैं। बागड़ बेल्ट में भाजपा ने 8, कांग्रेस ने 10, इनेलो ने 2 और निर्दलीय ने 1 सीट जीती। वहीं 2019 में भाजपा ने 8, कांग्रेस ने 4, जेजेपी ने 5, इनेलो ने 1 और निर्दलीय ने 2 सीटें जीती थी।
साथ ही आपको बता दें, भाजपा कल सीएम हाउस पर प्रदेश के 700 भाजपा वर्करों संग बैठक करेगी। इसमें मंडल अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष, जिला प्रभारी, प्रवासी प्रभारी तक शामिल होंगे। चुनाव से पहले मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कार्यकर्ताओं से वादा किया था। इसके अलावा विधानसभा विस्तार को और कोर ग्रुप व सांसदों की ज्वाइंट बैठक भी सीएम आवास पर रखी गई है। इसमें केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल, राव इंद्रजीत और कृष्ण पाल गुज्जर शामिल हो सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही तमाम राजनीति से जुड़ी खबरों पर अपनी पकड़ बनाए रखने के लिए देखते रहिए द लोकल न्यूज़. और मेरी दर्शकों से अपील है, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।